दोस्तों आज मैं लेकर आया हूँ एक छोटी सी अपडेट पैनसोनिक फैंस के लिए अबाउट दे लेटेस्ट पैनसोनिक टीवी फॉर 2021 और हम इस वीडियो में इस पैनसोनिक 2021 टीवी मॉडल के फीचर्स और स्पेसिकेशन के बारे में जानेंगे तो चलिए फिर देर किस बात की आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों कल पैनसोनिक ने अपने लेटेस्ट ओलेट टीवी पैनसोनिक जेजी 2000 टीवी लांच किये हैं इनसेश 2021 इवेंट और ये जेजी 2000 टीवी दो स्क्रीन साइजेज में आएंगे विच इस 55 इंच एंड 65 इंच और दोस्तों यहां पर आपको एक 10 बिट वीए ओलेट पैनल का सपोर्ट देखने को मिलेगा विच सपोर्ट से maximum brightness of around 1000 nits and a variable refresh rate of around 120 Hz और दोस्तों पिक्चर कॉलिटी की बात की जाए तो इस टीवी को पैनसोनिक ने Master HDR OLED Professional Edition का नाम दिया है क्योंकि ये एक बहतरीन पिक्चर कॉलिटी डिलिवर करता है especially while watching movies और पिक्चर कॉलिटी enhancement के लिए यहाँ पर आपको Panasonic का latest HCX Pro AI processor, Dolby Vision, Dolby Vision IQ, HLG, HDR10 and HDR10 Plus Adaptive Formats का भी सपोर्ट देखने को मिलता है और एक best gaming experience के लिए यहाँ पर काफी low input lag, 120 Hz तक का variable refresh rate, HDMI 2.1 port, high frame rate और एक dedicated game mode का सपोर्ट भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा साथ ही इस बार LG, Sony और Samsung को टकर देने के लिए Panasonic ने अपने इस flagship TV में 360 degrees Soundscape Pro Technology का सपोर्ट दिया है जिसमें upward and sideways firing speakers आते हैं जो कि आपको एक surround sound experience डिलिवर करते हैं और यहाँ पर आपको audio enhancement के लिए Dolby Atmos का भी सपोर्ट देखने को मिलता है साथ ही इस Panasonic Jay-Z 2000 TVs में आपको latest home screen 6.0 OS का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा विच डिलिवर से smooth and lag free user experience और इस TV में आपको सारे standard ports का सपोर्ट मिलेगा along with HDMI 2.1, Bluetooth 5.0 and dual band Wi-Fi अब दोस्तों सबसे important बात कि यह TV का price क्या होने वाला है तो यह Panasonic Jay-Z 2000 TVs का 55 inch variant आपको मिल सकता है around 2 lakh रुपीज में और वही 65 inch variant आपको मिलेगा around 2.5 lakh रुपीज में और अंदाजा यही है कि यह TVs April या May 2021 तक मार्केट में लाँच कर दिये जाएंगे तो दोस्तों I hope कि आज की वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इसी तरह के latest और knowledgeable वीडियो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें Thank you